एक दिन एक बहुत सुन्दर महिला आई महराज स्त्रिनाद के दर्बार में वो इतनी सुन्दर थी कि सब लोग उसको दंग होकर देखते ही रह गए जैसे वो चलकी महराज की और गई बस सब लोग अपना काम धाम छोड़ कर नजरें उसी पर रखे हुए थे प्रणाम महराज मैं एक बुनकर हूँ और मेरी मंदली ने जादवी बुनाय की कला को सिद्ध किया है मैं आपके लिए ये नमूना लाई हूँ सुन्दर महिला ने एक छोटा सा डिब्बा को खोला और एक रेशम का कपड़ा अंदर से निकाला कपड़ा इतना मुलायम और इतना हलका था कि महराज त्रनात हैरान रहे गें ये तो हवा जैसा है जी महराज ये एक विशेश तक्नीक हैं जिसका उपयोग हम ऐसे अनोखे कपड़े को बुनने के लिए करते हैं हरंकी अब तो हम एक नए परियोजना में लगे हैं हम एक ऐसा कपड़ा बना रहे हैं जो इससे भी हलका पतला और मुलायम है हम उसे आकाश ये कपड़ा कहते हैं क्यूंकि केवल देवताओं ने ही इसे अब तक पहना है महराज त्रिनात और उनके दरबारियों ने बहुत ध्यान से सुना उस सुंदर महिला की रशीली अवास को जो पूरे विशाल कक्ष में गूंज रही थी हम ठेक है मैं तुम्हारे परियोजना में निवेश करूँगा पर तुम्हारा अन्वेशन होने के बाद तुम्हें मुझे एक नमूना प्रस्तुत करना पड़ेगा महिला ने रजामंदी दी और महराज की दिये हुए सोने की सिकों का बड़ा सा थैला लेकर चली गई आखिरकार महराज ने अपने कुछ मंत्रियों और पहरेदारों को उस महिला की कार्यशाल पर भेजा जब वे लोग वहां पहुंचे तो वहां का नजारा दीगगर अस्चर रह गे वहां करगे तो थे पर कोई धागा नहीं साथ बुनकर उन पे काम कर रहे थे और वे अपने काम में इतने डूबे हुए थे कि किसी ने भी इतने आदमियों की सेना को ध्यान ही नहीं दिया करगे काम तो कर रहे थे पर अंतु उन में से कोई कपड़ा निकला ही नहीं सब मंत्री दरबार वापस गए और तुरंत महराज को सब कुछ बटाया महराज ख्रोधित हो गए उसी समय उस महिला को बुलाने का आदेश दिया महिला अपनी एक दासी के साथ आई जो एक खाली थाल पकड़ी हुई थी महराज के सामने जुपकर महिला ने कहा महराज जो नमूना आपनी मांगा था मैं वो ले आई दासी ने महराज को खाली थाल प्रस्तुत किया महराज बोलने ही वाले थे कि थाल खाली है जब महिला फिर से बोल पड़ी महराज यही है वो आकाशी कपड़े का नमुना साधारन मनश्य को यह दिखाई नहीं देता परम्तु जो मेधावी और बुद्धीमान है केवल वही देख सकते हैं इसकी लावन्या जो भी लोग वहाँ उपस्तित थे ये सुनकर हैरान रह गए सब सोचने लगे महराज शायद हम सबको मूर्ग समझते हैं समय आ गया इस बात को ठीक करने का कुछ आदमी महराज के पास गए और बोले महराज क्या कमाल का कपड़ा है ये इसकी कड़ाई की बारी की तो देखो लह जवाब चीज है ये केवल आपके लिए ही उपयुक्त है ये सुनकर महराज अच्छरज में पढ़ गए उन पे मुसीबत आ पड़ी अगर वे कहेंगे कि उनको कोई कपड़ा दिखाई नहीं दे रहा तो दरबार के सब लोग उन्हें मूर्ख समझेंगे और अगर बोलेंगे कि हाँ दिखाई दे रहा है तो ये ठग्य महिला सारे पैसे लेकर भाग जाएगी महराज ने अपने भरोसिमन सेवक रामदास को अपने पास बुलाया और धीरे से उनके कान में सब कुछ पताया रामदास ने केवल मुस्कुराया महिला की और देख कर बोला साहिबा हम आपकी प्रतिमबा की सराहना करते हैं इस आकाशिय कपड़े को स्वीकार कर हम धन्य हो गए परन्तु उच्चित सम्मान के साथ महराज का ये निवेदन है कि आप इस दर्बार में इस कपड़े को पहने ताकि हम सब देख सके कि ये किसी इंसान पे कितना सुन्दर लगेगा महिला को लगा कि अब उसकी चोरी पकड़ी गई और चाल नहीं चल पाई वह या तो अपने गलती स्वीकार कर सकती थी या सब के सामने बिना कपड़ों के खड़ी हो सकती थी कोई और रास्ता ना होने पर महिला बस महराज की कदमों पर बढ़कर माफी की भीक मागने लगी महराज थे दयालू तो उन्होंने उसको ख्षमा कर दिया परन्तु महिला को वो सोने की सिकों का थेला वापस करना है